Good morning all of you, welcome करती हूँ आपका MD LAW CLASSES में। आज का जो मैं चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ या जो मैं एक्ट पढ़ाने वाली हूँ वो मैं फर्स्ट टाइम पढ़ा रही हूँ यूट्यूब पे। क्लासेस ऑनलाइन एंड ऑफलाइन तो चलती ही रहती है, लेकिन ये सब्जेक्ट मैंने यूट्यूब पे नहीं पढ़ाया। तो स्टूडेंट्स, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं LLB वाले, उन्होंने मुझे कहा कि मैडम आप <clears throat> ये एक्ट भी पढ़ाइए क्योंकि ये एक्ट LLB वालों को समझ नहीं आता, तो आप जैसे पढ़ाते हैं तो उनको पक्का समझ आएगा। तो इसीलिए मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ द indian contract act 1872। देखिए ये जो Contract act है ये इम्पोर्टेंट है और ये एक मेजर एक्ट में भी काउंट होता है। तो इसके लिए आज मैं आपको Contract act का Introduction पढ़ाऊंगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि इसमें टोटल्स कितने सेक्शंस अपनों को याद रखने हैं, कितने चैप्टर्स इसमें हैं, इसका कमेंसमेंट डेट क्या है, इस पे प्रेसिडेंट ने साइन कब किया और इसमें Contract के कितने टाइप्स हैं, agreement के कितने टाइप्स हैं और इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो ये सारे डाउट्स अपने आज इस आज इस क्लास में क्लियर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस एक्ट का नेम है द indian contract act 1872। मतलब Contract act का ईयर क्या है, 1872। अब ये जो 1872 है, क्या कोई और एक्ट का भी नाम है 1872? अगर आपको पता है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, ठीक है। तो द indian contract act 1872। <clears throat> फिर है इसका एक्ट नंबर। देखिए किसी भी एक्ट का कोई भी अपने अधिनियम पढ़ रहे हैं तो उसका अपनों को एक्ट नंबर पता होना चाहिए, चाहे आप judiciary की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप LLB की तैयारी कर रहे हैं। तो अगर आप पढ़ रहे हैं तो साथ में इसका एक्ट नंबर भी पढ़िए, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका एक्ट नंबर क्या है, एक्ट नंबर 9 ऑफ 1872, ठीक है। तो द indian contract act 1872, act number क्या है इसका, 9 है Contract act का। देखिए Contract act की जरूरत क्यों पड़ी? Contract act देखो स्टार्टिंग से ही चलता आ रहा है, 1872 से चलता आ रहा है। मतलब कि उस टाइम में भी लोगों को आपस में किसी बात पर सहमत होने के लिए एग्रीमेंट्स चाहिए होते थे, कॉन्ट्रैक्ट्स करने होते थे। अदरवाइज कोई भी पार्टी क्या करती थी, अपने रूल्स का वायलेशन कर लेती थी। इसीलिए हमें Contract act की जरूरत पड़ी। जब हम आगे Contract act की और वीडियोस बनाएंगे तो उसमें मैं आपके सारे सेक्शंस, जो इंटरप्रिटेशन क्लॉज है वो और इम्पोर्टेंट सेक्शन मैं आपके क्लियर करूंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें टोटल चैप्टर कितने हैं? टोटल चैप्टर है 11। टोटल चैप्टर कितने हैं? टोटल 11। फिर आती है इसमें टोटल सेक्शंस। इसमें स्टूडेंट को बहुत कंफ्यूजन होती है कि मैडम टू, 238 बोले या 266 बोले। देखिए अगर आपसे वैसे पूछा जाता है कि टोटल सेक्शन है कितने इसमें, तो आप बोलिए 266, क्योंकि जो अपने 239 से 266 अपने पार्टनरशिप के बारे में पढ़ते हैं वो अपना क्या हो चुका है, पार्ट रिपील हो चुका है।
पार्ट क्या हो चुका है, वो वहां पे रिपील हो चुका है, लेकिन अपने प्रोविजन कहाँ से कहाँ तक दिए हुए हैं, तो 238 तक अपने इसमें प्रोविजन दिए हुए हैं। तो जब भी कभी एमसीक्यूज में या प्री में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो दोनों ऑप्शन नहीं होंगे, ठीक है, दोनों ऑप्शन नहीं होंगे, या तो 266 होगा या 238 होगा, 238 होगा। लेकिन मान लीजिए बाय चांस दोनों ऑप्शन आ जाते हैं तो आप किसको प्रायोरिटी देंगे, तो आप 238 को प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। अब 239 से लेके 266 ये रिपील हो चुका है, तो इसलिए अपने कितने सेक्शन पढ़ते हैं, 238 पढ़ते हैं। उसके बाद आती है इसकी कमेंसमेंट डेट क्या है। कमेंसमेंट डेट हर एक एक्ट की पता होनी चाहिए, तो कमेंसमेंट डेट है 1 सितंबर 1872। इससे पहले मैंने आपसे पूछा कि जो 1872 है ये और किसी एक्ट का भी पढ़ते हैं, तो कोशिश मैं आशा करती हूँ कि आपने कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। अब मैं आपको बताती हूँ ये 1872 जब अपने इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ते हैं उसका ईयर भी क्या है, 1872 है, और उसके कमेंसमेंट डेट भी क्या है, 1 सितंबर 1872। तो यहाँ से आप चाहें तो इसके साथ एरो करके ऐसे लिख सकते हैं कि इंडियन एविडेंस एक्ट का भी क्या है, 1872, ताकि जब आप स्टार्टिंग में अभी लॉ पढ़ना आपने स्टार्ट ही किया है तो स्टार्टिंग से ही आपको ऐसी छोटी-छोटी चीजें याद रहे। उसके बाद आता है कमेंसमेंट डेट 1 सितंबर 1872। अब आती है साइन की बारी कि इस पे प्रेसिडेंट ने साइन कब किए, तो देखिए इस पे प्रेसिडेंट ने साइन किए थे ट्वेंटी, 25 अप्रैल 1872, मतलब अप्रैल में इसमें साइन हुए और ये सितंबर में क्या हो गया, लागू हो गया। इन दोनों डेट्स का अपना अपना रोल है। अगर आपसे पूछा जाता है कि इस पे प्रेसिडेंट ने कब साइन किए हैं, कब साइन हुए हैं, तो 25 अप्रैल 1872। फिर आपसे पूछा जाता है कि ये लागू कब हुआ, तो 1 सितंबर 1872। तो क्या है इसमें टोटल चैप्टर्स 11, टोटल सेक्शन 238, लेकिन 239 से 266 रिपील। उसके बाद कमेंसमेंट डेट 1 सितंबर 1872, साइन 25 अप्रैल 1872। अब आते हैं अपने स्टार्ट करते हैं चैप्टर्स के बारे में। देखिए इसमें सबसे पहला जो स्टार्टिंग है वो प्रीलिमिनरी है, लेकिन जैसे अपनों ने सीपीसी का introduction पढ़ा था, सीपीसी में मैंने बताया था कि इसका स्टार्टिंग क्या है, प्रिलिमिनरी है। फिर उसके बाद ये पार्ट 1 कहां से स्टार्ट होता है, सेक्शन 9 से स्टार्ट होता है। वैसे ही जब Contract act पढ़ते हैं तो स्टार्टिंग क्या है, प्रिलिमिनरी है, 1 टू 2। तो जैसे आपसे Contract act का पार्ट 1 पूछा जाता है तो पार्ट 1 आप यही बताएंगे, पार्ट 1 ये नहीं बताएंगे। ये क्या बताएंगे, अगर आपसे कोई पार्ट 1 पूछता है तो आप बताएंगे Contract act में सबसे पहले स्टार्टिंग है जो प्रिलिमिनरी काउंट होती है 1 टू 2, उसके बाद पार्ट 1 आता है जो काउंट होता है 3 टू 9। क्लियर।
आगे चलते हैं। तो स्टार्टिंग क्या हो गई अपनी प्रिलिमिनरी वन टू टू, उसके बाद आती है अपनी चैप्टर वन की बारी, ठीक है। चैप्टर वन कहता है प्रस्थापनाओं की संसूचना, प्रतिग्रहण और प्रतिसृहण के विषय में। मतलब जो आपने प्रस्थापना की है, जो आपने प्रपोजल किए हैं, उनके बारे में क्या कम्युनिकेशन होगा, फिर उसको एक्सेप्ट करने की और इसको रिवोक करने के बारे में क्या क्या बताया हुआ है, वो सेक्शन थ्री टू नाइन इसमें बताया हुआ है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो आप चार्ट तो यही बनाइए, तो आप हिंदी प्लस इसके नीचे इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लिखिए, क्योंकि इन वर्ड्स का अपनों को इंग्लिश पर इंग्लिश भी पता होना चाहिए और हिंदी भी पता होना चाहिए। तो जो आपने प्रपोजल्स किए हैं उसकी कम्युनिकेशन कम्युनिकेशंस क्या है, जो आपने एक्सेप्ट किया है उसके सब्जेक्ट के बारे में और जो आपने रिवोक किया है उसके सब्जेक्ट के बारे में। फिर अपने चलते हैं चैप्टर टू की तरफ। चैप्टर टू क्या कहता है, वॉइडेबल contract व वॉइड contract के बारे में। जब अपने वीडियो की एंड तक चलेंगे वहां पे मैं आपको ये भी क्लियर करूंगी कि contract के कितने टाइप्स होते हैं, वॉइडेबल contract कौन सा होता है, वॉइड contract कौन सा होता है, वॉइड agreement कौन सा होता है, ये सारी चीजें मैं आपको आगे वीडियो में बताती रहूंगी। तो चैप्टर टू बोलता है शून्य करणीय संविदाओं और शून्य संविदाओं के विषय में, section nine to sorry ten to thirty. फिर आते हैं चैप्टर थ्री पे। चैप्टर थ्री बोलते हैं समाश्रित संविदाओं के बारे में। क्या कहता है, समाश्रित कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में। ये चैप्टर यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट काउंट होता है क्योंकि आप कॉन्टीजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं थर्टी वन से सिक्सटी। देखो ये तो है कॉन्टीजेंट contract, एक पढ़ते हैं अपने कॉन्टीजेंट डिक्री, ठीक है, कॉन्टीजेंट डिक्री भी पढ़ते हैं। तो अगर आपको पता है कि अपने कॉन्टीजेंट डिक्री कहाँ पढ़ते हैं तो जल्दी जल्दी से मेरे को कमेंट्स में बताइए, ठीक है। ये है कॉन्टीजेंट contract के सब्जेक्ट में। फिर आता है चैप्टर फोर। चैप्टर फोर अब क्या करेंगे, अपने संविदा का पालन करेंगे, क्योंकि सबसे पहले अपनों ने स्टार्टिंग कर दी, फिर अपनों ने प्रपोजल, एक्सेप्टेंस और रिवोकेशन के बारे में पढ़ा, फिर अपनों ने वॉइडेबल contract और वॉइड contract के बारे में पढ़ा, फिर अपनों ने क्या कर दिए, कॉन्टीजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स कर दिए, समाश्रित संविदाएं कर दी। अब संविदाएं कर दी तो चैप्टर फोर में उनका पालन भी तो करना पड़ेगा ना, तो संविदाओं के पालन के विषय में थर्टी सेवन से सिक्सटी सेवन, सिंपल है, कहां से, थर्टी सेवन से सिक्सटी सेवन। अब जब अपनों ने उसका पालन कर दिया तो अब क्या करेंगे, चैप्टर फाइव में संविदा द्वारा सृजित संबंधों के सदृश्य संबंधों के विषय में। अब जब अपनों ने उसका पालन कर दिया तो उससे जो भी संबंध रिलेटिव्स निकल के आए हैं उसके बारे में भी तो बताएंगे ना। अगर अपनों ने सॉरी, अगर अपनों ने उसका पालन कर दिया तो पालन करने के बाद जो भी उससे सृजित संबंध उत्पन्न हुए हैं उसके बारे में भी बताएंगे। तो 68 से 72 तक में ये पढ़ते हैं। उसके बाद में अपने पढ़ते हैं चैप्टर 6। अब जब अपनों ने संबंध सृजित कर दिए, अब क्या कर दिया उन्होंने, संविदा भंग कर दिया, contract का ब्रीच कर दिया। तो contract ब्रीच कर दिया तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं, क्या परिणाम होंगे, उसके बारे में पढ़ते हैं 73 से 75। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्टिंग, प्रिलिमिनरी, फिर प्रपोजल की कम्युनिकेशन, एक्सेप्टेंस एंड रिवोकेशंस के बारे में, फिर voidable contract and void contract के बारे में, देन कॉन्टिजेंट contract, देन पालन करवाएंगे, देन संबंध सृजित करेंगे और उसके बाद इन्होंने क्या कर दिया, ब्रीच ऑफ contract कर दिया, संविदा भंग कर दी। फिर अब ये संविदा भंग यहाँ कर दी तो यहाँ ठीक है, सब कुछ एंड हो गया। फिर अब अपने क्या करेंगे, सेल ऑफ गुड्स करेंगे, माल का विक्रय करेंगे, क्योंकि यहाँ पे भंग कर दिया तो सब बात ही खत्म हो गई। जब आपके साथ कोई ब्रीच करेगा तो वहां पे आप उससे रिलेशन ही तोड़ दोगे, तो इसलिए यहाँ पे जब भंग हो गया तो अब अपने नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे, क्या करेंगे, सेल स्टार्ट कर दी। सेल कहाँ से स्टार्ट कर दी, 76 से 123, 76 से 123। फिर आते हैं अपने चैप्टर 8 में। चैप्टर 8 बोलता है जब अपनों ने सेल स्टार्ट की तो क्या हुई अपने साथ, क्षतिपूर्ति हुई और क्या हुई, प्रत्याभूति के विषय में पढ़ेंगे। तो जब माल का विक्रय किया तो कुछ क्षतिपूर्ति, क्षतिपूर्ति हुई और कुछ प्रत्याभूति हुई। तो चैप्टर 8 में 124 से 147। उसके बाद में अपने साथ क्या हुआ, उपनिधान हो गया। फिर अपनों ने क्या कर दिया, उपनिधान का सृजन कर दिया 148 से 181, 148 से 181। फिर अपनों ने एजेंसी का निर्माण कर दिया, क्या कर दिया, अभिकरण का कर दिया। अभिकरण के विषय में कहां से कहां तक, 182 से 238। उसके बाद में फिर अपनों ने अभिकरण स्टार्ट की तो पार्टनरशिप भी तो चाहिए ना अपनों को, तो फिर पार्टनरशिप 239 से 266 जो कि क्या है, रिपील है। ठीक है, तो वापस एक बार देखते हैं। सबसे पहले स्टार्टिंग कर दी अपनों ने प्रिलिमिनरी, उसके बाद प्रपोजल दिए, उनकी कम्युनिकेशन, एक्सेप्टेंस और रिवोकेशन के बारे में पढ़ा। फिर अपनों ने वॉइडेबल contract और वॉइड contract के बारे में पढ़ा। उसके बाद अपनों ने कॉन्टिजेंट contract के बारे में पढ़ा। फिर अपनों ने उसकी संविदा का पालन कर दिया। पालन करने के बाद जो संबंध सृजित हुए उनको देखा। फिर इन्होंने अपने साथ क्या कर दिया, संविदा भंग कर दिया। संविदा भंग कर दिया तो सब खत्म। फिर साथ में क्या कर दिया अपनों ने, सेल स्टार्ट कर दी। चैप्टर 7 में क्या कर दी, गुड्स की सेल स्टार्ट कर दी। जब सेल स्टार्ट की तो कुछ क्षतिभूत, क्षतिपूर्ति और प्रत्याभूति भी हुई। उसके बाद अपनों ने उपनिधान किया। उपनिधान करने के बाद एजेंसी स्टार्ट की। एजेंसी स्टार्ट की तो अपने पास पार्टनरशिप चाहिए, तो लास्ट चैप्टर पार्टनरशिप के बारे में 239 से 266।
तो ये है Contract act के चैप्टर। ये बहुत से स्टूडेंट्स को याद ही नहीं होते, जैसे सीपीसी, सीआरपीसी, आईपीसी के तो याद हो जाते हैं, लेकिन ये याद नहीं होते। तो इनको कनेक्ट करके पहले पढ़ो। जैसे आपने चार्ट बनाया, फिर चार पांच बार इसको कनेक्ट करो हर एक चैप्टर से। जब आपको कनेक्शन याद हो जाएगा फिर आपसे कोई भी पूछ ले चैप्टर सेवन में क्या पढ़ा, चैप्टर सेवन में हमने सेल ऑफ गुड्स कर दी, उसके बाद चैप्टर एट में क्या कर दी, हमें क्षतिपूर्ति हो गई, तो उसके बाद आपको ये ऐसे याद रहेगा। तो ये तो था चैप्टर्स के बारे में। अब अपने बात करते हैं कि टाइप्स ऑफ Contract क्या होता है और टाइप्स ऑफ agreement क्या होता है, ये अपने पढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। ये जो अपने ने चैप्टर्स पढ़े, अब जब अपने Contract act पढ़ रहे हैं तो ये Contract का मतलब क्या है, Contract के टाइप्स क्या हैं और agreement के कितने टाइप्स हैं, तो आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले अपने बात करेंगे टाइप ऑफ Contract की, कि संविदा के कितने प्रकार हैं, संविदा के कितने प्रकार हैं। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो Contract के तीन टाइप्स आपको लिखने हैं। कौन कौन से तीन टाइप्स? फर्स्ट लिखना है आपको वैलिड Contract, हिंदी में इसको बोलते हैं वैध संविदा। क्या बोलेंगे? वैध संविदा। सेकंड आती है वॉइडेबल Contract। वॉइडेबल Contract का मतलब होता है शून्य करणीय संविदा, शून्य करणीय संविदा, ठीक है। थर्ड आपसे पूछा जाएगा तो वॉइड Contract, इसको बोलेंगे शून्य संविदा। मतलब तीन तरह के Contract अपने पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं वैलिड Contract, सेकंड पढ़ते हैं वॉइडेबल Contract और थर्ड पढ़ते हैं वॉइड Contract। पहला वैध संविदा, दूसरा शून्य करणीय संविदा और तीसरा शून्य संविदा। अब इन तीनों का मतलब क्या है तो मैं ब्रीफ में आपको बताती हूँ। सबसे पहले वैलिड Contract। वैलिड का मतलब आप समझ रहे हैं कि वैध संविदा, वैध संविदा मतलब कि जो इसमें दो पार्टीज होती है वो कॉम्पिटेंट होती है, सक्षम होती है। जब दो पार्टीज कॉम्पिटेंट होने के बाद अपने बीच में कुछ रूल्स पर, कुछ कंडीशंस पर साइन करती हैं तो वो क्या होती है, वैलिड Contract होती है, वैध संविदा होती है। फिर आती है वॉइडेबल Contract। वॉइडेबल Contract क्या होता है, ये दो पार्टीज के बीच में होता है, लेकिन क्या होता है, एक पार्टी के विकल्प पर तो ये क्या होता है, संविदा द्वारा प्रवर्तनीय होता है, लेकिन एक पार्टी के विकल्प पर नहीं होता। एग्जाम्पल में समझते हैं कि क्या होता है वॉइडेबल Contract। जब दो पार्टीज हैं किसी Contract के बारे में, लेकिन दोनों के अलग-अलग कंडीशंस हैं, एक पार्टी तो क्या कर रही है, अपनी कंडीशंस पर वो क्या करवा रही है, Contract एनफोर्स करवा रही है बाय लॉ के द्वारा, बाय लॉ करवा रही है, लेकिन एक पार्टी उस पर सहमति नहीं दे रही, मतलब दूसरी पार्टी के विकल्प पर वो नहीं है, तो वो क्या होते हैं, वॉइडेबल Contract होते हैं। थर्ड कहता है वॉइड Contract। वॉइड Contract की बात करें, देखिए कंफ्यूज मत होना, अभी अपने agreement भी पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले अपनों को Contract समझना है, क्योंकि Contract के तीन टाइप्स हैं और agreement के दो टाइप्स हैं। तो वॉइड Contract का मतलब होता है ये जब दो पार्टीज आपस में contract करती है तब तो ये क्या होता है, वैलिड होता है, लेकिन कुछ समय काल और परिस्थितियों के कारण वो क्या हो जाते हैं, वॉइड हो जाते हैं। जैसे समझते हैं, दो पार्टीज एक्स और वाई थी, उन्होंने आपस में क्या किया था, पॉलिथीन को बनाने का एक contract किया था, ठीक है। मान लो कि 1997 में किया था एक पॉलिथीन बनाने का contract, लेकिन थोड़े टाइम के बाद गवर्नमेंट ने पॉलिथीन्स ही बंद कर दी, तो अब इन दोनों पार्टीज के बीच में जो contract होगा वो वॉइड contract माना जाएगा। क्यों माना जाएगा? क्योंकि जो काम को लेके इन्होंने contract किया था वो तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया कि ये चीज करनी नहीं है, ये चीज करते हो तो ये इनवैलिड मानी जाएगी या इलीगल मानी जाएगी। तो उन दो पार्टीज के बीच में जो दो contract था वो क्या माना जाएगा, वॉइड contract माना जाएगा, शून्य संविदा मानी जाएगी। अब अपने पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ agreement. अब करार के क्या प्रकार हैं, इसको हिंदी में करार बोलते हैं, एग्रीमेंट्स को करार बोलते हैं। वैसे तो अपने नॉर्मल लाइफ में contract, agreement बहुत सुनते हैं, लेकिन अपनों को उसका जो लॉ का मतलब है वो नहीं पता होता। तो लॉ में क्या कहता है कि करार के दो प्रकार हैं। पहला कहता है वैलिड agreement, मतलब वैध करार कर रहे हैं, और दूसरा कहता है वॉइड agreement, क्या करता है, शून्य करार अपने कर रहे हैं। वैलिड agreement में क्या होता है कि जब वैलिड agreement करते हैं तो उसके लिए कंसिडरेशन होता है, मतलब दो पार्टीज ने अपने बीच में agreement किए तो जब तक उसमें कंसिडरेशन नहीं होगा, प्रतिफल नहीं होगा, वो क्या माना जाएगा, वैलिड contract, वैलिड agreement नहीं माना जाएगा। मतलब दो पार्टीज ने जब अपने बीच में agreement कर लिए, उसके लिए क्या होना चाहिए, कंसिडरेशन होना चाहिए, तभी वो agreement माना जाएगा। और ये जो agreement है, जब कंसिडरेशन आ जाता है तो ये contract की फर्स्ट स्टेज काउंट हो जाती है। मतलब contract करने के लिए जो इसेंशियल एलिमेंट्स होते हैं, जो कंडीशंस होती है, उनमें से एक कंडीशन ये भी है कि जब दो सक्षम पक्षकार आपस में संविदा करते हैं तो उसके लिए प्रतिफल होना चाहिए। तो मतलब जब agreement में पार्टीज ने कंसिडरेशन दे दिया तो वो क्या मानी जाएगी, contract की फर्स्ट स्टेज कंप्लीट मानी जाएगी। अब आते हैं वॉइड agreement, मतलब शून्य करार। ये क्या होते हैं, स्टार्टिंग से ही वॉइड होते हैं, एब इनिशियो क्या होते हैं, वॉइड होते हैं। ऐसा कोई contract पार्टी नहीं कर सकती जो स्टार्टिंग से ही वॉइड है। मतलब अब जो प्लास्टिक्स बनाने का कोई agreement पार्टीज करती है तो वो वॉइड agreement ही माना जाएगा, क्योंकि उसको करना तो इलीगल हो चुका है, तो वो क्या मानी जाएगी, एब इनिशियो वॉइड मानी जाएगी। तो ये है टाइप्स ऑफ contract और ये है टाइप्स ऑफ agreement. इसमें कंफ्यूज नहीं होना, सिर्फ एक contract में याद रखो वॉइडेबल contract होता है, agreement में वॉइडेबल agreement जैसा कोई सीन नहीं होता।
उसके बाद अपने देखते हैं कि जो contract और agreement है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो आप अपने साथ नोटबुक लेके बैठिए ताकि जो इंपॉर्टेंट इसमें डिफरेंसेस है वो मैं आपको बता सकूं। देखिए, सबसे पहला आता है कि जो agreement होते हैं वो कभी भी वॉइडेबल नहीं होते। कैसे पता चला? जो अपनों ने टाइप्स पढ़े उसमें पता चला contract तो वॉइडेबल होता है लेकिन agreement कभी वॉइडेबल नहीं होता। तो फर्स्ट डिफरेंस, agreement कभी भी शून्यकरणीय नहीं होते लेकिन contract शून्यकरणीय होते हैं। तो फर्स्ट डिफरेंस अपना ये हो गया, agreement करार जो है कभी भी शून्यकरणीय नहीं होते लेकिन contract शून्यकरणीय होते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो agreement होते हैं, जो वॉइड agreement होते हैं वो प्रारंभ से ही शून्य होते हैं। वॉइड agreement जो अपनों ने पढ़ा ये बोलते हैं एब इनिशियो वॉइड होते हैं, स्टार्टिंग से ही शून्य होते हैं, उनका कोई मतलब ही नहीं होता। लेकिन वॉइड contract जो अपनों ने पढ़ा वो स्टार्टिंग से तो वैलिड होते हैं लेकिन समय काल और परिस्थितियों के कारण वो शून्य हो जाते हैं। तो ये था अपना सेकंड। फिर अपनों ने पढ़ा जो agreement का प्रतिफल है, करार का प्रतिफल संविदा का प्रथम चरण है। पहला क्या होगा, करार का जो प्रतिफल है वो संविदा की फर्स्ट स्टेज होगी, प्रथम चरण होगा। लेकिन संविदा में ऐसा कुछ नहीं दिया, लेकिन संविदा में ऐसा नहीं है। फिर एक इंपॉर्टेंट है कि जब प्रतिफल, जब कंसिडरेशन दे देते हैं, जब पार्टीज कंसिडरेशन दे देती है तो वो क्या हो जाता है, agreement काउंट होता है। और जब वो agreement law by law enforceable हो जाता है तो वो क्या हो जाता है, contract बन जाता है। तो ये थे agreement और contract में डिफरेंस। ये जो है मेन मेन डिफरेंस है जो मैंने आपको बताया। इसके अलावा अगर किसी बुक्स में, कमेंट्रीज में आपको एक दो और मिलते हैं तो आप इसमें ऐड भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप अपनी चार या पांच डिफरेंस लिखते हैं तो वो एग्जाम के लिए इनफ होते हैं। तो आज की ये वीडियो अगर स्टूडेंट्स को हेल्पफुल लगी है तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, और अग-, अभी तक आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए भी स्पेशल वीडियोस, रिकॉर्डेड वीडियोस होंगी जो ओनली वो मेंबर्स ही देख सकेंगे। And thank you so much.